सर पिचहत्तर अंक नीचे हैं डाउ फ्यूचर्स, 40 अंक नीचे हैं नास्डैक फ्यूचर्स। तो डेज लो से अच्छी रिकवरी आप अमेरिकी फ्यूचर्स में देख रहे हैं। आई थिंक उसका थोड़ा इंपैक्ट हमारे निफ्टी पर भी आ गया है, क्योंकि 950 पर निफ्टी भी आ गया है। तो डेज लो से आपको रिकवरी दिख रही है अमेरिकी फ्यूचर्स में। 75 अंकों की रिकवरी अभी आपको पिछले कुछ मिनटों में डाउ फ्यूचर्स में आती हुई दिखी है। यूरोप में भी मिला जुला कारोबार है, जहां पर फ्रांस और जर्मनी के बाजार आधा आधा परसेंट पॉजिटिव ट्रेड आपको करते हुए दिख रहे हैं। कच्चा तेल दबाव है डेढ़ परसेंट नीचे, रुपए पर सात पैसे की कमजोरी है। बताएं सर क्या करना है इस समय?
पहले आप बताओ, पहले क्या सुनना है, अच्छा अच्छा या खराब खराब?
अच्छा सुनना है सर पहले तो।
आ, वैसे मेरा पूछना ही गलत था क्योंकि आप हमेशा ज्यादातर अब तक का ट्रैक रिकॉर्ड ये कि अच्छी वाली चीज पहले सुनना चाहते हैं। ओके, तो अच्छी चीज ये दीप कि आज फिर से 17,900 के ऊपर निफ्टी बंद होने को तैयार है, यानी कि क्लोजिंग आपकी 17,900 के नीचे होगी, इसकी संभावना बहुत कम है। वजह बता दूं, 17,900 के पुट पर करीबन करीबन 1.5 करोड़ शेयर है जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, जिसमें से 80 लाख शेयर आज ही जुड़े हैं। यानी कि पुट राइटर, पुट राइटर वो लोग होते हैं जो तेजी की पोजीशन बनाते हैं, पुट बेचते हैं और प्रीमियम कमाते हैं। ये मानकर चल रहे हैं कि आज आप 17,900 के नीचे बंद नहीं होंगे और उस लिहाज से 17,900 पर भारी भरकम पुट राइटिंग की है, राइट। तो पहली चीज तो ये हो गई कि अगर आप नीचे झुक के देखेंगे, वाह बस 40-50 पॉइंट की रिस्क है, ये क्या रिस्क हुई, इतनी तो ले सकते हैं। तो उस लिहाज से आपको कॉन्फिडेंस आ जाता है। अपसाइड कितनी बन सकती है? अपसाइड फिलहाल 18,000, 18,025 तक की ही दिख रही है, इसके ऊपर की नहीं दिख रही, क्योंकि 18,000 के कॉल पर भी 1 करोड़ 32 लाख शेयर हैं, जिसमें से 65 लाख शेयर आज ही जुड़े हैं। तो 100 पॉइंट की रेंज में ही आपका हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है 17,900, 18,000। सो फ्रेश तेजी तब बनेगी जब आप तीन बजकर पांच मिनट के पहले पहले 18,025 के ऊपर निकलकर टिक जाएं, जिसकी संभावना थोड़ी सी कम है, अनलेस कि डाउ फ्यूचर ही बिल्कुल पलटी मार दे, जैसा सवा सौ पॉइंट से 75 रह गया, 75 से पूरा फ्लैट हो जाए या पॉजिटिव होने की कोशिश करे, तब तो आप 18,000, 18,025 के आसपास जा सकते हैं। लेकिन वो होता है ना दीप कि जो भी बड़ा लेवल होता है, एक तो डेटा के लिहाज से, दूसरा साइकोलॉजिकल लेवल, वहां पर एक बार तो रुकते ही हैं। तो 18,000, 18,025 मेरा ये मानना होगा पहली बार वहां पहुंचे तो उतना उसको सम्मान देते हुए वहां प्रॉफिट बुक करना चाहिए, फिर से नीचे आने का इंतजार आप कर सकते हैं। सो ये आपके लिए रेंज होगी दिन के लिए, नीचे 17,900, ऊपर 18,000, 18,025 आज के लिए डेटा में साफ नजर आ रहा है। अब आइए Bank Nifty, इतने ही इंटरेस्टिंग डेटा है Bank Nifty के भी। 41,500 यहां पर पुट में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, 57 लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है। मजे की बात देखिए दीप, यहां पर भी 100 पॉइंट की रेंज में ही हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। कॉल्स में जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है वो 41,600 के आसपास है, 49 लाख शेयरों का। अब जो डेटा Bank Nifty में बन के आ रहे हैं वो बहुत ही मतलब कहना चाहिए कि साफ भी दिख रहे हैं और साफ होने के साथ साथ कंफ्यूज्ड भी। अब आप बोलेंगे दोनों चीजें एक साथ कैसे हो सकती है, या तो डेटा साफ ही हो या कंफ्यूजन ही हो। अब मैं आपको समझाता हूं कैसे।
इकतालीस हजार तीन सौ, इकतालीस हजार चार सौ, इकतालीस हजार पाँच सौ, ये 200 पॉइंट की रेंज जो है इकतालीस तीन सौ से इकतालीस पाँच सौ, इस रेंज में जबरदस्त पुट राइटिंग होकर रखी है, यानी कि बार बार Bank Nifty यही सपोर्ट लेगा, ये डेटा में साफ दिख रहा है। इस 200 पॉइंट की रेंज में, 200 पॉइंट की रेंज मतलब तीन स्ट्राइक प्राइस होगी ना, 300, 400, 500, तो इकतालीस पाँच सौ और इसके नीचे जैसे आएंगे खरीदारी होना शुरू होगी Bank Nifty में। अब ऊपर की तरफ आइए, इकतालीस पाँच सौ से इकतालीस सात सौ, इकतालीस पाँच सौ, छह सौ और सात सौ, इन तीन स्ट्राइक प्राइस पर जबरदस्त कॉल राइटिंग होकर रखी है। और इसका मतलब है कि ये 200 पॉइंट की रेंज जब जब आप इकतालीस पाँच सौ सात सौ की रेंज में आएंगे आपके लिए थोड़ी बिकवाली होती दिखेगी और इसीलिए बचे हुए समय के लिए इकतालीस हजार पाँच सौ Make Or Break लेवल है। कोशिश आज पूरी होनी चाहिए कि वापस हम इकतालीस पाँच सौ, इकतालीस पाँच सौ पचास के ऊपर बंद है, लेकिन देखते हैं होता है या नहीं होता है। सो रेंज बड़ी टाइट है निफ्टी और Bank Nifty दोनों में, लेकिन Bank Nifty भी न इकतालीस तीन सौ के नीचे जाने की जल्दी है, न इकतालीस सात सौ को पार करने की हड़बड़ी है और बीचों बीच में यही ट्रेड कर दे रहा है। तो आज डायरेक्शन लेने के लिए हम निफ्टी पर फोकस करेंगे, क्या निफ्टी सत्रह हजार नौ सौ पचहत्तर से अठारह हजार पच्चीस की रेंज में पहुंच सकता है, जिसकी संभावनाएं बनती हुई दिख रही है। तो निफ्टी में थोड़ा सा माहौल ज्यादा पॉजिटिव होता हुआ दिख रहा है। Bank Nifty 200 पॉइंट इधर, 200 पॉइंट इधर, मिडल में इकतालीस पाँच सौ इस रेंज में फंसा हुआ ही रहेगा। इसको साढ़े तीन बजे तक इससे बाहर निकलने की कोई जल्दबाजी अभी तक दिख नहीं रही है, ये आपको डेटा बता रहे हैं।